नमस्कार। आज के हमारे व्याख्यान का विषय है भारत की जलवायु। जलवायु भौतिक पर्यावरण का एक प्रमुख घटक है, जो मानव के भौतिक, आर्थिक, सामाजिक एवं सांस्कृतिक गतिविधियों को प्रभावित करती है। भारत में जलवायु की विशेषताओं का लोगों के क्रियाकलापों, जीवन पद्धति, भोजन, वेशभूषा, त्योहार तथा रीति रिवाजों पर स्पष्ट प्रभाव देखा जा सकता है। भारत में मानसून की उत्पत्ति, ओरिजिन ऑफ मानसून। भारत की जलवायु निर्विवाद रूप से मानसूनी है। मानसून शब्द अरबी भाषा के मौसम शब्द से बना है, जिसका अर्थ ऋतु या मौसम है। मानसून दो परस्पर विरोधी मौसम वाली जलवायु है। पवनों का उत्क्रमण मानसूनी जलवायु का मूल सिद्धांत है। Monsoon is the climate of contrasting season. Reversal of wind system is the key note of monsoon climate. भारतीय विद्वान डॉक्टर आर एल सिंह के अनुसार भी मौसम का आवर्तन मानसूनी जलवायु की प्रमुख विशेषता है। Rhythm is the key note of monsoon climate. Monsoon की उत्पत्ति के संबंध में अनेक विचारधाराएं प्रचलित हैं। हैली 1686 द्वारा प्रतिपादित चिरसम्मत क्लासिकल तापीय विचारधारा के अनुसार मानसूनी पवनें बड़े पैमाने पर स्थलीय एवं जलीय पवनें ही हैं, जो ऋतुक्रम से स्थल एवं समुद्र की ओर चलती हैं। ग्रीष्म ऋतु में अधिक सूर्याताप के कारण उत्तरी पश्चिमी भारत के स्थलीय भाग सागर की अपेक्षा अधिक गर्म होकर न्यून दाब केंद्र बन जाते हैं। तब सागरों की ओर से स्थल की ओर पवनें चलती हैं। इसके विपरीत शीत ऋतु में स्थल पर उच्च दाब केंद्र एवं समुद्र पर निम्न दाब केंद्र बनते हैं, तो पवनों का प्रवाह स्थल से समुद्र की ओर होता है। किंतु यह परिकल्पना अति साधारण है, जो मानसून की प्रकृति एवं व्यवहार के अनुरूप नहीं है। मानसून उत्पत्ति का अभिनव सिद्धांत, जेट स्ट्रीम संकल्पना।
नवीन अवधारणाएँ कंसेप्ट्स 1950 के बाद मानसून पर की गई। नई शोधों, ऊपरी वायुमंडल से प्राप्त आंकड़ों तथा कंप्यूटर आधारित विश्लेषण का प्रतिफल है। मानसून के उत्पत्ति की नवीनतम विचारधारा ऊपरी वायुमंडल क्षोभ मंडल में जेट नामक संवहन धाराओं पर आधारित है। अनेक विद्वानों ने, जिसमें संयुक्त भारत रूसी अध्ययन भी था, उन्होंने इस पर नया प्रकाश डाला है। जेट स्ट्रीम संकल्पना के अनुसार भारतीय मानसून की उत्पत्ति का संबंध ऊपरी वायुमंडलीय पवन संचार अपर एयर सर्कुलेशन से है। मानसूनों की उत्पत्ति में तिब्बत का पठार एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है। समुद्र तल से 5000 मीटर 5 किलोमीटर से अधिक ऊंचाई पर स्थित यह पठार सूर्य की किरणों से तप्त होकर हीटर का कार्य करता है, जिसके फलस्वरूप इन अक्षांशों में धरातल एवं क्षोभ मंडल के मध्य वायु का एक आवर्त स्थापित हो जाता है। क्षोभ मंडल में उष्णकटिबंधीय पूर्वा जेट, ट्रॉपिकल ईस्टर्ली जेट तथा उपोष्ण कटिबंधीय पछुआ जेट, सब ट्रॉपिकल वेस्टर्ली जेट आंधियों और तूफान निश्चित क्रम से चला करते हैं। वायुमंडल की वाष्प युक्त पवनें ऊपरी क्षोभ मंडल में पहुंचती हैं तथा अनेक दिशाओं में फैल जाती हैं। तत्पश्चात इन पवनों का एक सुनिश्चित प्रवाह जेट धारा के रूप में निम्न क्षोभ मंडल में पहुंचता है। अधिक ऊंचाई पर पहुंचकर यही धाराएं द्रवीभूत होकर धरातल पर वर्षा करती हैं। कोटेश्वरम के अनुसार पूर्वा जेट पवनों की प्रकृति पर ही ग्रीष्मकालीन मानसून निर्भर करता है। ये जेट पवनें तिब्बत के पठार पर होने वाले ग्रीष्मकालीन विकिरण द्वारा प्रभावित होती हैं। ग्रीष्मकाल में तिब्बत का पठार जितना अधिक तपता है, उतनी पूर्वी जेट धाराएं शक्तिशाली होती हैं तथा निम्न अधोमंडल में पहुंचकर भारी वर्षा करती हैं। कोटेश्वरम के इन विचारों की पुष्टि मोनेक्स एक्सपेडिशन जो 1973 में अध्ययन किया गया था, उसने भी इन विचारों की पुष्टि की है। अरब सागर में ग्रीष्मकालीन मानसूनी वर्षा की अनियमितता का अध्ययन करते हुए इस दल ने स्पष्ट मत दिया कि जिस वर्ष उत्तरी पूर्वी पवन मंद होती है, तभी दक्षिणी पश्चिमी मानसून भी शक्तिहीन होता है।
तिब्बत का पठार जितना अधिक गर्म होता है, दक्षिणी पश्चिमी मानसून उतना ही अधिक सक्रिय होता है। मानसून विषयक भविष्यवाणी मौसमविदों के लिए अभी तक एक कठिन कार्य बना हुआ है। उन्नीस सौ सत्तासी में मानसून की व्यापक विफलता के कारण देशव्यापी अकाल की स्थिति पैदा हो गई थी। समुद्र तल से 5000 मीटर की ऊंचाई पर स्थित तिब्बत का पठार अनेक वायुमंडलीय गड़बड़ियां पैदा करता है। यह जेट धाराओं के संचार को प्रेरित करता है। पूर्वी जेट स्ट्रीम मानसून को प्रायद्वीप की ओर ढकेलता है, किंतु मानसूनों की उत्पत्ति में इसका कितना योगदान है इसे अब तक मापा नहीं जा सका है। अरब सागर में मानसून के पूर्व तापमानों के गिरने से मानसून प्रबल होता है। अरब सागर की सतह का ठंडा होना अफ्रीका के दक्षिणी पूर्वी तट के पास लगभग 80 किलोमीटर दूरी तक बहने वाली अगुलास धारा तथा अफ्रीका तट के मध्य कुछ गहराई से उभरने वाली एक ठंडी जलधारा की शक्ति पर निर्भर करता है। यह ठंडी जलधारा दक्षिणी अटलांटिक धारा को पश्चिम से पूर्व की ओर जो बहती है से उत्पन्न होती है और अगुलास धारा के विपरीत उत्तर की ओर बहती है। यह धारा अरब सागर के तापमान को गिरा देती है। अल नीनो प्रभाव, द अल नीनो फैक्टर। हाल ही में मौसम वैज्ञानिकों ने यह धारणा प्रस्तुत की है कि अल नीनो का मानसूनों पर गहरा प्रभाव पड़ता है। अल नीनो एक ऐसी परिघटना फिनोमिना है जो प्रशांत महासागर के तापमानों में भारी परिवर्तनों से संबंधित है। यह जटिल मौसमी परिघटना दो से सात वर्षों के अंतराल पर होती है तथा विश्व में सूखा, बाढ़ तथा अन्य मौसमी आंतरिक उत्पन्न करती हैं। अल नीनो का शाब्दिक अर्थ है शिशु मसीह, चाइल्ड क्राइस्ट, क्योंकि यह परिघटना क्रिसमस के समय होती है। इस परिघटना के अंतर्गत पूर्वी प्रशांत महासागर में पेरू के तट के निकट गर्म धारा उत्पन्न होती है, जो ऑस्ट्रेलिया, फिलीपींस, भारत, कनाडा आदि की मौसमी दशाओं को प्रभावित करती है। इसके प्रभाव से पेरू तथा मध्यवर्ती प्रशांत महासागरीय द्वीपों में भारी वर्षा होती है, जबकि भारत, दक्षिणी पूर्वी एशिया, इंडोनेशिया, ऑस्ट्रेलिया आदि में सूखा या वर्षा की कमी होती है। इससे पेरू तथा इक्वेडोर में आर्थिक एवं पारिस्थितिकीय आपदाएं भी उत्पन्न होती हैं। ऋतु परिवर्तनों के अतिरिक्त वैश्विक जलवायु में भी अनेक परिवर्तन अल नीनो से संबंध हैं। अल नीनो के अध्ययन के प्रणेता कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय के प्रसिद्ध मौसमी वैज्ञानिक जैकब जर्कनिस थे।
उनके अनुसार समुद्रों पर उष्ण जल की सतह का विस्तार विषुवत रेखा के सहारे होता है। पूर्वी तथा मध्यवर्ती प्रशांत महासागर की सतह बारी बारी से गर्म व ठंडी होती है। प्रशांत महासागर का ऊष्मन पेरू तट के ऊष्मन के साथ साथ होता है। इससे प्रशांत उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में वर्षा के प्रतिरूपों तथा वायु धाराओं के संचार में भारी परिवर्तन होता है। जब प्रशांत महासागर की सतह ठंडी होती है, तब भारतीय मानसून कमजोर होता है। इसके विपरीत प्रशांत महासागरीय सतह के गर्म होने पर भारतीय मानसून प्रबल होता है। अल नीनो के ही कारण हिंद महासागर में विपरीत प्रभाव दृष्टिगोचर होते हैं, जिसे दक्षिणी दोलन सदर्न ऑजिलेशंस की संज्ञा दी जाती है। इस दोलन से ही मानसून कमजोर तथा प्रबल होते हैं। यह परिघटना ब्राजील, इंडोनेशिया, ऑस्ट्रेलिया, फिलीपींस आदि देशों में उन्नीस सौ अट्ठानवे में अभूतपूर्व दुर्भिक्ष ड्रॉट की दशाओं के लिए भी उत्तर कारक रही हैं। चीन, बांग्लादेश, भारत आदि देशों में उस वर्ष भीषण उष्णकटिबंधीय चक्रवात इसी अल नीनो प्रभाव के कारण आए। अल नीनो दक्षिणी दोलन प्रभाव, ENSO effect, E N S O effect कहते हैं इसे, अल नीनो दक्षिणी दोलन प्रभाव। मानसूनी वर्षा चक्रवर्ती प्रकार की है। ये चक्रवात पश्चिमी प्रशांत महासागर में एशियाई तट के निकट उत्पन्न होने वाले उष्णकटिबंधीय चक्रवातों से संबंध है, जो परवलयी रूप में, पैराबोलिकली रूप में गतिशील होकर दक्षिणी पूर्वी एशिया में भारी वर्षा करते हैं। कुछ शक्तिशाली चक्रवात बंगाल की खाड़ी में प्रवेश कर भारत के मुख्य स्थल की ओर बढ़ते हैं। कभी-कभी अल नीनो दक्षिणी दोलन, इसे E N S O ENSO effect कहते हैं, इन चक्रवातों की उत्पत्ति तथा गतिशीलता में बाधा डालते हैं। इसे एंजो का प्रभाव कहा जाता है। सामान्यतः पेरू या हम्बोल्ट की ठंडी धारा पेरू के तट के सहारे पूर्वी प्रशांत महासागर में दक्षिण से उत्तर की ओर बहती है, जो पश्चिमी प्रशांत महासागर की अपेक्षा पूर्वी प्रशांत महासागर में अधिक दाब के लिए उत्तरदायी है। पूर्व में पवन तथा महासागरीय धारा की प्रभाव बंगाल की खाड़ी में उष्णकटिबंधीय चक्रवातों की उत्पत्ति में सहायक होता है, किंतु कभी-कभी अल नीनो गर्म धारा जनवरी तथा मार्च के मध्य पेरू तथा इक्वेडोर के तटों के सहारे दक्षिण की ओर प्रवाहित होती है। यह धारा स्थानीय मत्स्य उत्पादन की ऋतु का अंत सुनिश्चित करती है। इस परिघटना ने सर्वप्रथम उन्नीस सौ बहत्तर में ध्यान आकर्षित किया था, जब लंबे समय तक समुद्री जल गर्म रहने के कारण पेरू का मत्स्य व्यवसाय ठप हो जाने पर वहां खाद्य संकट उत्पन्न हो गया था।
इसी समय भारत में मानसून कमज़ोर रहा तथा अफ्रीका के रुहेल प्रदेश में भयंकर सूखा पड़ा। यह परस्पर दूरस्थ घटनाएँ एक सुनिश्चित ग्लोबल प्रतिरूप में परस्पर संबंधित थी तथा अल नीनो से भी संबंधित थी। अब यह सिद्ध हो चुका है कि अल नीनो तथा दक्षिणी दोलन प्रत्यक्ष रूप से भारतीय मानसून से संबंधित हैं। उन्नीस सौ सत्तासी तथा 2002 में भी अल नीनो के कारण भारत में अल्प वर्षा रिकॉर्ड की गई। भारतीय मौसम सेवा के प्रथम डायरेक्टर जनरल गिलबर्ट वॉकर ने 1924 ने अल नीनो प्रभाव का आकलन किया था। उन्होंने यह खोज निकाला था कि प्रशांत महासागर में उच्च दाब होने पर हिंद महासागर में निम्न दाब रहता है तथा प्रशांत महासागर में निम्न दाब होने पर हिंद महासागर में उच्च दाब रहता है। इस परिघटना को दक्षिणी दोलन सदर्न ओजिलेशन कहा जाता है। चार दशक बाद डच मौसमविद जर्कनिस ने दक्षिणी दोलन तथा अल नीनो में घनिष्ठ संबंध स्थापित किया। चूँकि वायु दाब तथा वर्षा का विपरीत संबंध होता है, अतः जब हिंद महासागर में शीतकाल में निम्न दाब होता है तो आगामी मानसूनी वर्षा प्रचुर मात्रा में होती है। दक्षिणी दोलन की तीव्रता मध्य प्रशांत महासागर तथा हिंद महासागर में पोर्ट डार्विन के सागर तल पर वायु दाब के अंतर द्वारा मापी जाती है। दक्षिणी दोलन सूचक का ऋणात्मक मान उत्तरी हिंद महासागर में उच्च वायु दाब तथा दुर्बल मानसून को सूचित करता है। इसी प्रकार अल नीनो के प्रकट होने तथा दक्षिणी दोलन के ऋणात्मक सूचक में घनिष्ठ संबंध होता है। इस परिघटना को एंजो परिघटना कहा जाता है। मौसम प्रेक्षणों से यह सूचित होता है कि उष्ण कटिबंध के ऊपर वायु संचार में दो विशाल कोशिकाएँ सेल्स, हेडली कोशिका तथा वाकर कोशिका प्रभावी होती हैं। हेडली कोशिका की दशा उत्तर दक्षिण होती है, जबकि वाकर कोशिका की दिशा पूर्व पश्चिम होती है। इन दोनों कोशिकाओं का व्यवहार भारतीय मानसून के व्यवहार को प्रभावित करता है। जब अल नीनो प्रकट होती है तो वाकर कोशिका पूर्व की ओर विस्थापित हो जाती है, जिससे पूर्वी पवन धाराएँ कमजोर हो जाती हैं। भारत में वर्षा कराने वाली पवनें भी पूर्व की ओर विस्थापित हो जाती हैं। वाकर कोशिका की उतरती हुई भुजा उत्तरी पश्चिमी भारत के ऊपर धंसती है, जिससे अधिकांश भारत की नमीयुक्त महासागरीय पवनें तथा मेघ सूख जाते हैं। ये दूरस्थ महासागरीय तथा वायुमंडलीय नियंत्रण भारतीय मानसूनी वर्षों को प्रभावित करते हैं तथा वर्षा की परिवर्तनशीलता की व्याख्या करते हैं। Thank you, धन्यवाद।